प्रिय विद्यार्थियों, मैं doctor Shivshankar Vyas, assistant professor, government law PG college Bikaner. हम अपने यूट्यूब चैनल, कॉलेज के जो यूट्यूब चैनल बना रखा है उसके माध्यम से निरंतर रूप से इस सेशन में अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। जैसा कि प्राचार्य महोदय ने आपको बताया है कि बहुत जल्द अब आपकी परीक्षा का टाइम टेबल आने वाला है, तो आप आराम से तैयारी कीजिए। आज हम एलएलबी सेकेंड ईयर की अपनी क्लास, उसमें प्रशासनिक विधि और प्रशासनिक विधि में आज हम अपना टॉपिक जो ले रहे हैं वो है Rule of Law, विधि का शासन। इसके ऊपर आज से हम अपनी चर्चा शुरू करेंगे। जैसा कि आप एलएलबी फर्स्ट ईयर में कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ पढ़ चुके हैं और आर्टिकल 14 विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण, तो प्रशासनिक विधि वैसे भी संविधान का एक भाग है और हम उसी Rule of Law जिसकी कंसेप्ट हम आर्टिकल 14 में देख चुके हैं, ये वही Rule of Law जो है उसका समावेश हमने अपने संविधान के आर्टिकल 14 में किया। अगर हम सबसे पहले Rule of Law के मीनिंग की बात करें एक लाइन के अंतर्गत, विधि का शासन या Rule of Law का अर्थ है सरकार मनुष्य के सिद्धांतों पर नहीं बल्कि विधि के सिद्धांतों पर आधारित होनी चाहिए। जो सरकारें या शासन व्यवस्था चलती हैं Rule of Law के अनुसार वे मनुष्यों के सिद्धांतों पर नहीं, यानी कि मानव द्वारा निर्मित जो रूल्स है वो नहीं, बल्कि विधि के जो सिद्धांत हैं, प्रिंसिपल्स ऑफ लॉ है, उस पर आधारित होनी चाहिए। इस Rule of Law के कंसेप्ट की शुरुआत 1688 में द केस ऑफ प्रोक्लेमेशन से हुई। डाइसी ने 1885 में विधि के शासन की व्याख्या अपनी पुस्तक to the law of the constitution में की थी। यहाँ पर आप लोगों को ध्यान में रखना है, जो आपका जो पेपर पैटर्न है, जब हम तैयारी करते हैं, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो, नेट की तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली आरजेएस में ADMINISTRATIVE LAW नहीं है, वहाँ पर ये, ये छोटे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाते हैं कि Rule of Law किसका कंसेप्ट था, 1885 में कौन सी किताब के द्वारा किया गया। सबसे इम्पोर्टेंट जो है to the law of the constitution, Dicey की पुस्तक का नाम पूछा जाता है तो हमें ध्यान में रखना चाहिए। और इसी to the law of the constitution की जो किताब थी जिसमें उन्होंने अपने Rule of Law की व्याख्या की और के अनुसार कुछ प्रमुख विशेषताएं हम Rule of Law की यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहली जो विशेषता हम यहाँ पर देखते हैं Rule of Law की हम जब बात कर रहे हैं कि विधि सर्वोच्च है, विधि प्रधान है, सर्वोपरि है, सर्वव्यापी है। दूसरों शब्दों में व्यक्ति के अधिकारों को निर्धारित करने एवं निपटाने में स्वेच्छाचारिता की बजाय विधि की सर्वोच्चता और प्रधानता को स्वीकार किया जाएगा।
Rule of law के जब हम प्रमुख विशेषताएं देख रहे हैं, सबसे पहला क्या कह रहा है कि विधि सर्वोच्च है, प्रधान है, सर्वोपरि है, सर्वव्यापी है और व्यक्ति के अधिकारों को निर्धारित करने में रूल ऑफ लॉ को ही माना जाएगा, स्वेच्छता को नहीं स्वीकार किया जाएगा। दूसरी, विधि का शासन वैधानिक शासन की मांग करता है। शासन किसी व्यक्ति की इच्छा अथवा सनक पर निर्भर नहीं करता, वह निर्भर करता है लॉ पर और नियंत्रित भी होता है लॉ से। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या कहना चाह रहा है कि जो विधि का शासन है वो वैधानिक शासन की मांग करता है और शासन किसी व्यक्ति की इच्छा, पर्टिकुलर किसी व्यक्ति विशेष की इच्छा या सनक पर नहीं निर्भर करता, बल्कि वह विधि पर ही निर्भर करता है और विधि से ही निर्धारित होता है, नियंत्रित होता है। विशेषता नंबर तीन, विधि का शासन नागरिक स्वतंत्रताओं का संरक्षक है। व्यक्ति की जो स्वतंत्रताएं हैं वो कब संरक्षित रह सकेगी? जब रूल ऑफ लॉ का शासन होगा, जब सभी व्यक्ति समान होंगे, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो रूल ऑफ लॉ जो है नागरिक स्वतंत्रताओं का एक सजग प्रहरी है, संरक्षक है। ये स्वेच्छाचारिता से मुक्ति दिलाता है, पुलिस कानून से मुक्ति दिलाता है। इसके कारण जहां नागरिक स्वतंत्रता जोखिम में नहीं पड़ती, वहीं न्याय प्रणाली जो है वह शुद्ध, पवित्र, कुशल, स्वतंत्र, निष्पक्ष और सतर्क बनी रहती है। ये सारी बातें कब संभव है? जब रूल ऑफ लॉ की स्थापना की जाएगी। विशेषता नंबर हम चार देखें तो विधि के समक्ष सभी व्यक्ति समान हैं और सभी व्यक्तियों को विधि का समान संरक्षण प्राप्त है। विधि भिन्न भिन्न वर्ग वाले व्यक्तियों के मध्य कोई भेद नहीं करती, कोई विधि से ऊपर नहीं है, कोई विधि से परे नहीं है। सभी व्यक्ति, संस्थाएं, प्राधिकारी, पदाधिकारी, चाहे उनका पद और स्थिति कुछ भी हो, वे सारे के सारे विधि के अधीन हैं और देश के सामान्य न्यायालयों के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं। फिर पांचवी विशेषता बताता है कि रूल ऑफ लॉ जो है वह ऑर्डिनरी लॉ यानी कि सामान्य विधि, ऑर्डिनरी कोर्ट्स सामान्य न्यायालय की मांग करता है। ये विशेष न्यायालय और विशेष न्याय की मांग नहीं करता। सामान्य न्यायालय अपने निर्णय विधि के अनुरूप देता है, किसी व्यक्ति की आवश्यकताओं के अनुरूप नहीं। न्यायालय के निर्णय संसद अथवा राजनीतिज्ञों की आलोचना के पात्र नहीं बनते। और लास्ट बट नॉट लीस्ट हम बात करें तो विधि का शासन किसी भूतलक्षी विधि को मान्यता प्रदान नहीं करता।
किसी व्यक्ति को शारीरिक अथवा आर्थिक दंड तभी दिया जा सकता है जब किसी विद्यमान विधि की उल्लंघना की गई हो और ये उल्लंघना देश के सामान्य न्यायालयों में सामान्य कानूनी प्रक्रिया द्वारा प्रमाणित हो चुकी हो, तभी किसी व्यक्ति को शारीरिक व आर्थिक दंड दिया जाएगा, अन्यथा नहीं। तो आज हम जो चर्चा कर रहे हैं वो कर रहे हैं कि रूल ऑफ लॉ जो हमारा है ये सरकार मनुष्य के सिद्धांतों पर नहीं बल्कि विधि के सिद्धांतों के अनुसार चलेगी। रूल ऑफ लॉ की शुरुआत 1688 में द केस ऑफ प्रोक्लेमेशन से हुई। अठारह में डाइसी ने अपनी पुस्तक to the law of the constitution में रूल ऑफ लॉ की व्याख्या की और उस रूल ऑफ लॉ की जो व्याख्या की उससे हमने आज कुछ बिंदुओं पर अपनी चर्चा की, जिसमें सबसे पहले हमने देखा कि विधि सर्वोच्च है, प्रधान है, सर्वोपरि है, सर्वव्यापी है। विधि का शासन वैधानिक शासन की मांग करता है। विधि का शासन नागरिक स्वतंत्रताओं का संरक्षक है। विधि के समक्ष सभी व्यक्ति समान है और सभी व्यक्तियों को समान संरक्षण प्राप्त है। विधि का शासन सामान्य विधि और सामान्य न्यायालय की मांग करता है। और सबसे लास्ट में हमने इसकी जो विशेषता देखी वह था कि विधि का शासन किसी भूतलक्षी विधि को मान्यता नहीं देता। किसी व्यक्ति को शारीरिक और आर्थिक दंड तभी दिया जा सकता है जब किसी विद्यमान विधि की उल्लंघना हो और ऐसी उल्लंघना सामान्य न्यायालयों में सामान्य प्रक्रिया द्वारा प्रमाणित हो, तभी हम उस किसी व्यक्ति को दंडित कर सकेंगे। कल जो हमारी क्लास होगी उसमें हम भारत में विधि के शासन के कंसेप्ट में कि भारत में विधि का शासन किस प्रकार से स्थापित है, कहाँ कहाँ क्या क्या प्रोविजन है जिससे हम ये माने कि भारत में विधि का शासन स्थापित हो रखा है, उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। धन्यवाद।